खबर आ रही है दूदू से मैला बाल विकास मंत्री मम्ता भुपेश ने किया करोना योदाओं का सम्मान दूदू विदायक बाबुलाल नागर ने विदान सभा के 16 व्यक्तियों को चिन्नित कर उनका सम्मान समोरे आयुजित किया जिसमें मुख्य अतिती मैला बाल विकास मंत्री मम्ता भुपेश ने शिर्कत कर अपने हातों से करोना योदाओं का प्रशस्ती पत्र दे का सम्मान किया साथ ही केंद्र की भाजपा पर जमकर बर्सी कहा कि राजस्तान की सरकार के साथ जैसा बेगबाद केंद्र ने किया है ये स्वच राजनीती के लिए अच्छा नहीं है मान्ये मुख्य मंत्री जी ने राजस्तान को संभाला और कोरोना के अंदर पूरी देश दुनिया के अंदर राजस्तान का नाम हुआ उसी प्रकार से बावुला नागर जी ने अपने विदानसवा शेत्र के अंदर एक अनूटी पहल करके कोरोना युद्धाओं का जो समान समारों किया उसके लिए तो में इनका बहुत-बहुत शुक्रियादा करना चाहूंगी और उम्मीद करूंगी कि सभी जन प्रतिनी दीस रहा पे चलें क्योंकि ऐसी मुश्किल की घडी में जब हमारी आंगनवडी की बहरों ने घरगर सर्व हम आयुजित किया यह बहुत ही अपने आप में अनूटी पहल देखिए भारती जनता पार्टी के सभी नेताओं की एक यह फित्रत है कि अनर्गल बयान बाजी करें लोगों का ध्यान भटकाएं लोग जो बेसिक मुद्धे हैं उनसे किस तरह कि राजस्तान की जनता दूर ह क्योंकि आज बेरोजगारी का मुद्ध है भारती जनता पार्टी की केंद्रे में सरकार है नरेंद्र मोदी जी जब सरकार में आये थे उस दौरान उन्होंने कहा कि मैं इतने करोड नौक्रियां दूँगा 15 15 15 लाक रुपे हर घर के आदमी के खाते में आएंगे बहुत सी जूटी प्रलोबन देखे वो भारती जनता पार्टी सत्ता में आई